एग्स बिल्कुल स्टैंडर्ड ब्रेकफास्ट हैं वर्ल्ड ओवर और ये बहुत जादा हेल्दी भी होते हैं और इसको आप रोज खा सकते हैं लेकिन रोज खाने में सिर्फ एक परिशानी है कि आप बोर हो सकते हैं इसलिए बहुत इंपॉर्टनेंट है कि एग्स के अंदर वेरियेशन हो और आज इसके अंदर मैं डालूँगा मेरा स्पेशल वेरियेशन सफोला मसाला ओट्स कौन कहता है कि टेस्टी कांट भी हेल्दी मैं बनाओंगा लाजवाब डिशिस आपके लिए जो हैं बहुत हिल्दी दी हलो और वेल्कम टू सफोला फिट फूडी मैं हूँ शेफ कौनाल कपूर और आज जो हम डिश बनाने वाले हैं उसका नाम है सफोला ओट्स एक भुर्जी सैंड़िच एक भुर्जी सैंड़िच के लिए सबसे पहले मुर्गी केंडे दो से तीन आराइट इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा सॉल्ट थोड़ा सा पेपर और इसे विस्क करेंगे पैन को हम करेंगे गरम, इसके अंदर अब हम ब्रेट डाल कर, ब्रेट को टोस्ट करेंगे और जब तक ये ब्रेट टोस्ट हो रही है, तब तक हम नज़र डालते हैं कि फिट फूडी मीटर पर एक भुर्जी सैंडविच का ओरिजनल स्कोर कितना है सफोला फिट फूडी मीटर is developed in consultation with the Indian Dietic Association to help you make informed and healthy food choices ये मीटर डिश की nutrition और health को simplify करता है डिश के total health score के साथ साथ हमें बताता है कि हमारी डिश आम तोर पे बनने वाली डिश से कितनी जादा healthy है इसका score है 32 यानि कि हमारी कोशिश ये रहेगी कि इस score को हम एक अच्छे मार्जन से बीट करें और इसको shift कर देते हैं यहाँ पर और एक नई पैन में हम शुरुआत करते हैं हमारी एक भुर्जी की इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा सफोला ओईल अब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा थोड़ी सी ग्रीन चिली और थोड़ा सा जिंजर अब इसके अंदर हम डालेंगे सफोला classic masala oats likely इसको stir करना है toast को हम तर्न करेंगे और आब इन ओट्स के अंदर हम डालेंगे एग्स और इसे quickly हम scramble करेंगे यानि की भुर्जी की तरह पकाएंगे थोड़ा सा लाल मिर्ची पावडर and the eggs are done and the toasts are done now is the plating time हमारे पास ये toast तयार है इसके ओपर हम डालेंगे थोड़ा सा याज थोड़ी सी बारी कटी हुई cabbage थोड़ी सी बारी कटी हुई गाजर और हलका सा सॉल्ट, हलका सा पेपर और ये जो हमारी ओट्स वाली एग की भुर्जी है अब all we need to do is cover our sandwich with the other toast we'll just cut it into two awesome, अब इसे हम प्लेट करेंगे इसके अंदर हम एक टूथपिक डालेंगे ताके it holds the sandwich together lovely, just in case you missed out on something, देखते हैं एक जटपत रीकाब सफोला Oats एक भुर्जी sandwich बनाने के लिए 3 eggs and इसमें add करेंगे salt और pepper और इसको विस्कर लेंगे एक गरम पैन में ब्रेट को टोस्ट करें एक अलत पैन में डालें सफोला ओल now add to it zira, green chilli, ginger and सफोला classic masala oats and lightly stir now add the egg mix to the oats and scramble them lastly add some red chilli powder and lightly toss now on the ready toast, place onions, cabbage, carrot, salt and pepper now place the egg bhurji on the toast and cover it with another toast and सफोला Oats egg bhurji sandwich is ready और इस hero dish में अखिरकार दम कितना है ये जानने का ताइम आगया है so this is the time to refer to the fit foodie meter और सफोला oats egg bhurji sandwich का total score fit foodie meter पर है 39 अगर आप जानना चाते हैं कि सफोला masala oats के साथ आप क्या-क्या बना सकते हैं तो हमारी website पे जाए www.fitfoodie.in और जो भी रेसिपी आपको पसंद आती है उसके साइट में एक छोटा सा WhatsApp लिंक है उस लिंक को क्लिक कीजे अपना नंबर दीजे और इंस्सेंटली आपके नंबर पर WhatsApp के जरिये वो रेसिपी पहुंच जाएगी और अगर आपके पास भी कुछ बहुती क्रेटिव आइडियाज है सफोला masala oats को इस्तमाल करने के so do share it with us at talktous at fitfoodie.in